जै श्री कृष्णा एस्टो के प्यार में आपका हार्दिक स्वागत मैं किशन रागानी खलकटा से आज मैं आपको बताता हूं मैं यूद कस्वे खाते हैं वफाक करेंगे बिभाएंगे बात मानेंगे साथ जनम तक पत्ति पत्नी रहेंगे तो ऐसे वी यूग है मैं आपको अपनी बुक से यह पढ़के सुनाता हूं जो कि मुझे ग्यात हुआ है और इस टेस्टेट मैंने देखा भी है कुंडियों में है बीस सालोगे कई कुंडियां देखिया है कई उतार चड़ाव देखिया कहता है अगर आपके सेवन्थ हाउस में जो ग्रह बैठा हुआ है उस पर चंद्रमा की द्रिष्टी पड़ जाए तो यह साथ जनम का साथ होता है पहली बाद प्राइम कंसर्म माना शुक्र साथ में बैठे और चंद्रमा जहां कर रहा है अत्ती शुड़ जातरक और जातिक माना पती पत्नी दोनों की कुंडली खूलते हैं तो इस फोष्पे देखते हैं कि उनकी महादशा दोनों की और उसकी अंतर द्षा में भी कुछ ऐसे संकित मिलते हैं कि यह साथ जनम से कुछिव बत्नी रहेंगे और आगे भी रहेंगे इनका परस पर संबन्त दिख जाता ह इन दोनों जातों की कुंडली में सब्तम भाव से शुक्र से जरूर होता है वना इनका सेवन्थ हाउसन है उसमें शुक्र का कुछ न कुछ रोल अदा होता है विशोंतरी में अंतरदेशा में शुक्र शुक्र जैसे पती के लिए पत्नी पत्नी के लिए पती शुक्र होता है इसके अलवा दोनों की कुंडली में शनी और मंगल का परस पर कनेक्शन हो, शनी और मंगल का परस पर कनेक्शन हो, तो निश्यती वे कुछ संग्यान आपको साथ जनन तक एक दूसरे का जिवन साथी बना सकता है, और कुछ और भी है, मैंने आपको ये बताया बहीं, तो ये वो ये योग है, आशाया आपको ये समझ में आगया होगा, ये कुंडियों में दिख जाता है, इससे ये मैं इतना चोटा संग्यान पूर्ण करता हूं, हरे रामक्रश्न,